हेलो दोस्तों, एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल nanhelal tech में आप सभी लोगों का एक साथ में स्वागत है। दोस्तों, अगर आप व्हाट्सएप चलाते होंगे, यूज करते होंगे, चैटिंग वगैरह करते होंगे तो आपने देखा होगा व्हाट्सएप में एक घड़ी का निशान दिखता है, आइकन दिखता है, जबकि पहले ऐसा नहीं था। व्हाट्सएप, फेसबुक, यूट्यूब बीच-बीच में लोग अपडेट देते रहते हैं और अपडेट में कुछ नए-नए फीचर जुड़ते रहते हैं। तो पहले नहीं दिखता था और अब दिख रहा है तो लोग घबरा जाते हैं कि ये घड़ी का आइकन, ये निशान क्यों दिख रहा है, किस वजह से दिख रहा है। कुछ लोग को पता भी होगा लेकिन कुछ लोग को नहीं मालूम रहता है। कुछ लोगों को क्या, हमें लगता है कि 80% लोगों को नहीं मालूम है कि ये घड़ी का निशान, ये घड़ी का आइकन क्यों दिख रहा है व्हाट्सएप चैटिंग में। तो चलो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आप सबको बताऊंगा कि ये घड़ी का निशान, ये घड़ी का आइकन क्यों दिखता है, किस वजह से दिखता है। दोस्तों, आगे चलने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो एक सब्सक्राइब और बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि हमारे चैनल पर अगर कोई नई वीडियो अपलोड हो उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो चलो दोस्तों, आप सभी को अपने मोबाइल स्क्रीन पर लेके चलते हैं और इस वीडियो में हम आपको बताते हैं कि व्हाट्सएप में घड़ी का निशान क्यों दिखता है। हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आ गया हूं आप सबको लेकर अपने मोबाइल स्क्रीन पे और इस वीडियो में मैं आप सबको बताऊंगा कि व्हाट्सएप में एक घड़ी का आइकन दिख रहा है आजकल। पहले नहीं था ये आइकन, लेकिन अब दिखने लगा है मैसेज चैटिंग में। तो कई लोगों के मन में कन्फ्यूजन रहता है कि इसका मतलब क्या होता है, क्यों ऐसा आ रहा है। क्योंकि जब भी किसी भी ऐप में कुछ नया दिखता है तो उसके बारे में लोग सोचते हैं और ये अपने आप से सवाल करते हैं या फिर सर्च करते हैं यूट्यूब पे कि इसका मतलब क्या है, क्यों होता है, जानना चाहते हैं लोग। तो चलो मैं व्हाट्सएप ओपन करता हूं और आपको बताता हूं कि ये आइकन कौन सा है और ये घड़ी का आइकन क्यों दिखता है और किस वजह से दिखता है। तो सबसे पहले क्या करेंगे दोस्तों, हम व्हाट्सएप ओपन करते हैं। यहाँ पे देखो, देखो मैंने दोस्तों देखो दोस्तों मैंने व्हाट्सएप ओपन किया है, ठीक है। और यहाँ पे मान लो इस चैट को मैं ओपन करता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे देखो कोई भी घड़ी का आइकन नहीं दिख रहा है, ठीक है, कोई भी घड़ी का आइकन नहीं दिख रहा है। तो हम आपको दिखाते हैं कैसे दिखेगा और किस वजह से दिखता है घड़ी का आइकन, ठीक है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, हम यहाँ थ्री डॉट ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ दोस्तों हम ये देखो disparingmessage, ठीक है, यही फंक्शन थोड़ा बढ़ गया, ये घड़ी वाला आइकन का यही है disparingmessage, इस पर हम क्लिक करते हैं। अब ये देखो दोस्तों मेरा ऑफ है, ठीक है, मेरा ऑफ है, सबसे नीचे देख लो, पहला है 24 घंटा, दूसरा है 7 दिन और तीसरा है 90 दिन। ठीक है, अगर इसे हम ऑन कर देते हैं, यानी मतलब हम 24 घंटे पर रख देते हैं पहले, सबसे छोटा, उसके बाद है 7 दिन और उसके बाद है 90 दिन। अगर हम ये सेटिंग कर देते हैं, देखो ऊपर वाला, तो अब क्या होगा कि जो भी हम भेजे रहेंगे, ये देखो ये फोटो मैं भेजा हूं ना और गुड नाइट लिखा हूं, ठीक है, ये 24 घंटे के अंदर डिलीट हो जाएगा यहाँ से भी, और जिसको मैंने भेजा है उसके यहाँ से भी डिलीट हो जाएगा 24 घंटे बाद। और इसीलिए घड़ी का आइकन आता है। ये देखो यहाँ ऊपर आपको घड़ी का आइकन दिख रहा है, देख लो, पहले नहीं दिखता था और जैसे मैंने ऑन किया यहाँ घड़ी का आइकन दिखने लगा। ये नीचे भी देख लो, यहाँ बता रहा है मैसेज में, ठीक है, और ऊपर भी देखो घड़ी का आइकन दिख रहा है। अभी मैं बैक करता हूँ, दिखाता हूँ आपको। ये देखो अंकिता संदीप, ये देखो घड़ी का आइकन दिख रहा है, देख लो। तो दोस्तों यही है सिस्टम इसका कि जब इसको disparingmessage को आप ऑन कर देंगे और जितना दिन का ऑन करेंगे, इसमें तीन ऑप्शन है, 7 दिन, 24 घंटे, सॉरी 24 घंटे, 7 दिन और 90 दिन। अगर 7 दिन के अंदर आपको जो भी मैसेज किए हो या चैटिंग किए हो हटाना है तो 7 दिन पे रखो। 24 घंटे के अंदर अगर कोई फ़ोटो आप भेजे हो या चैटिंग किए हो उसको हटाना है तो 24 घंटे रखो। अगर 90 दिन का सेटिंग रखना है कि 90 दिन में मैंने जो भी चैटिंग किया है या फ़ोटो भेजा है वो हट जाए तो 90 दिन पे रखो। तो मैं देखो अभी यहाँ पे मैंने किया था 24 घंटे के लिए, तो यहाँ देखो यहाँ घड़ी का आइकन आ चुका है, ठीक है। और एक बात और आपको बता दूं, अगर आप नहीं भी किए हो, वो उधर से किया है आपकी चैटिंग में, तो भी यहाँ घड़ी का आइकन दिखेगा। मतलब अगर सामने वाला बंदा कर रहा है disparingmessage ऑन तो भी दिखेगा, और आप करेंगे तो आप में भी दिखेगा और उसके में भी दिखेगा, मतलब दोनों साइड से दिखेगा। तो देखो यहाँ पे घड़ी का आइकन दिख रहा है, तो मैं इसको ओके करता हूँ और यहाँ देखो मैं 3 डॉट पर क्लिक करूँगा और यहाँ disparingmessage पे क्लिक करूँगा और यहाँ देखो 24 घंटे पे है। तो दोस्तों मैं यहाँ पे ऑफ करके आपको दिखाता हूँ, देखो वहाँ जाता है कि रहता है, और देखो नीचे भी देखो आ गया है, ठीक है। तो मैं इसको ऑफ कर देता हूँ। ये देखो दोस्तों मैंने ऑफ कर दिया है, यहाँ देखो मैसेज भी आ गया है कि चेंज हो गया है disparingmessage, ठीक है।
और यहाँ ऊपर देखो प्रोफाइल पे घड़ी का आइकन हट चुका है। तो दोस्तों यही मतलब है कि व्हाट्सएप में जो घड़ी का आइकन दिखता है वो एक मैसेज का सिस्टम है, सेटिंग है, disparingmessage जिसे कहते हैं। अगर आप कोई चैटिंग किए हो, कोई फ़ोटो भेजो, हटाना है तो उसको ऑन कर दो, और नहीं हटाना है तो हमेशा ऑफ रखो, फिर घड़ी का आइकन आपको नहीं दिखेगा। तो दोस्तों यही था इस वीडियो में। उम्मीद करता हूँ हमारी दी हुई जानकारी आपको पसंद आई हुई होगी। अगर हमारी दी हुई जानकारी आपको पसंद आई हुई हो तो हमारी यूट्यूब चैनल nanhelal tech को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि ऐसी इंटरेस्टिंग और जानकारी भरी वीडियो मैं आप सबके बीच लाता रहता हूँ।